नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है pebble cosmos engage जो हाल ही में लॉन्च हुई है फ्लिपकार्ट पे और आपको मिलती है 2999 में। हालांकि इसकी प्राइस कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन अगर आपको ये वॉच 2999 या उसके अंदर मिलती है तो अच्छी डील है। इसका जो लुक और डिजाइन है काफी मिलता जुलता है, मतलब कि एग्जैक्टली सेम है एप्पल वॉच अल्ट्रा की तरह ही। तो आप कह सकते हो कि ये एप्पल वॉच अल्ट्रा की क्लोन है, कॉपी है। बात करते हैं इसके मेन स्पेक्स की, तो इसमें है 1.95 इंच का IPS display, 600 nits brightness के साथ। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का फीचर भी दिया गया है। हालांकि ये एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसमें AOD का यूज कर पाओगे। लेकिन AOD का यूज करने पे बैटरी काफी ज्यादा यूज होगी, ये चीज आपको याद रखनी है। कॉलिंग का फीचर है, हार्ट रेट, SpO2 और ब्लड प्रेशर सेंसर आपको मिल जाते हैं इस वॉच में। AI voice assistant है, मल्टीपल स्पोर्ट्स मोड है, अलार्म, नोटिफिकेशन, इसके अलावा म्यूजिक कंट्रोल, कैमरा कंट्रोल और ये है IP67 water and dust resistant, मतलब कि आप इसे पानी में 1 मीटर गहराई तक आधे घंटे के लिए यूज कर पाओगे। तो हम करने वाले हैं इसका फुल सेटअप। हम देखेंगे स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको किस तरीके से इसका सेटअप करना है, कौन कौन से फीचर्स और सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं इस वॉच में और इसके ऐप में। तो अनबॉक्सिंग करने पे आपको मिलेंगी इतनी चीजें। ये है user manual, warranty information card. इस वॉच में आपको मिलती है 1 ईयर की रिप्लेसमेंट गारंटी और आपको अपने वॉच की गारंटी परचेस करने के 10 दिन के अंदर एक्टिवेट करनी है। तो गारंटी को कैसे एक्टिवेट करना है मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में। और ये कार्ड है, इसमें बताया गया है कि आपको किस तरीके से फ्री स्ट्रैप क्लेम कर सकते हो अपनी वॉच के लिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस वॉच का रिव्यू पोस्ट करना है फ्लिपकार्ट पे। उसके बाद आपको इस कोड को स्कैन करना है, एक फॉर्म ओपन होगा, उस फॉर्म में अपनी डिटेल फिलअप करनी है और जो आपने रिव्यू पोस्ट किया है फ्लिपकार्ट पे उसकी स्क्रीनशॉट आपको अटैच करनी है इस फॉर्म में। उसके बाद 7 से 10 दिन के अंदर आपको मिल जाएगा आपके एड्रेस पे फ्री स्ट्रैप। और यहाँ पे स्क्रीन गार्ड भी दिया गया है, तो आप स्क्रीन गार्ड भी अप्लाई कर सकते हो। मैं बताऊंगा आपको कैसे अप्लाई करना है। वायरलेस चार्जिंग डॉक और ये स्मार्ट वॉच, ये जो स्मार्ट वॉच है क्लोथ स्ट्रैप के साथ आपको मिल जाती है। बात करते हैं बैटरी और चार्जिंग की, तो आपको ये जो साइड है कर्व साइड, उसे आपको प्लेस करना है वॉच के नीचे। ये मैग्नेटिकली अटैच हो जाएगा इस तरीके से। और जब आप चार्जिंग ऑन करोगे तो यहाँ पे जो लाइट है, LED light charging dock पे आपको शो करेंगी ग्रीन कलर में। फुल चार्ज करने के लिए आपको लगेंगे 2 आवर्स, आपको मिलेगा 5 डेज का बैटरी बैकअप। लेकिन अगर आप कॉलिंग का यूज करोगे, इसके अलावा AOD का यूज करोगे तो आपको मिलेगा 1 से 2 दिन का बैटरी बैकअप। आप चार्जिंग करने के लिए 5 वोल्ट या 10 वोल्ट का चार्जिंग अडाप्टर यूज कर सकते हो। जितना स्लो चार्जर आप यूज करोगे उतना बेहतर होता है स्मार्ट वॉच की बैटरी लाइफ के लिए लॉन्ग रन में। या आप अपने पीसी या लैपटॉप में जो USB port होता है उससे भी चार्जिंग कर सकते हो। तो डेफिनेटली ये है एक एप्पल वॉच अल्ट्रा की कॉपी और काफी सारे मायनों में एग्जैक्टली सेम है एप्पल वॉच अल्ट्रा की तरह ही। तो इसका रगेड डिजाइन, मेटालिक केसिंग के साथ, एक्टिव क्राउन बटन, साइड की फंक्शन की जिसे आप अलग अलग एक्टिविटी के लिए असाइन कर सकते हो, स्पीकर है, माइक है, जो केसिंग है जिंक एलॉय की है। बैक में है तीनों सेंसर्स, जो स्ट्रैप से आप इन्हें रिमूव भी कर सकते हो। रिमूव करने के लिए आपको इस साइड से स्लाइड करना है ऐसे, और इंसर्ट करने के लिए फिर से स्लाइड करना है अंदर की ओर इस तरीके से। इस वॉच को फर्स्ट टाइम यूज करने से पहले आपको इसे फुल चार्ज करना है ताकि आपको फर्स्ट टाइम से ही अच्छा बैटरी बैकअप मिले। तो मैंने इसे फुल चार्ज कर लिया है, मैं करूंगा इसे स्विच ऑन। तो उसके लिए आपको जो नीचे वाली साइड बटन है उस पर लॉन्ग प्रेस करना है और जब पेबल का लोगो दिखाई देगा तब आपको अपनी उंगली रिलीज कर देनी है। तो स्मार्ट वॉच हो चुकी है स्विच ऑन। अब हम करेंगे इसकी पेयरिंग अपने स्मार्टफोन के साथ। इस स्मार्ट वॉच को अपने फोन के साथ पेयर करने के लिए आपको अपने फोन में प्ले स्टोर में जाकर इसे आपको सर्च करना है M2 where, space के बिना M2 where search कीजिए, ये ऐप ओपन होगा। आपको इसे डाउनलोड करके करना है इंस्टॉल M2 where. फिर आपको करना है इसे ओपन, एग्री कीजिए, while using the app allow कीजिए परमिशन को ताकि आप जो कॉल से उसे भी रिसीव कर सको अपनी वॉच में। सबसे पहले आपको एंटर करना है आपका ईमेल एड्रेस। इसके बाद आपको यहाँ पे टैप करना है गेट वेरिफिकेशन कोड पे। आपके ईमेल आईडी पे जाएगा एक OTP, आपको उस OTP को यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद आपको अपना पासवर्ड सेट करना है, फिर से अपने पासवर्ड को कंफर्म करना है। फिर आपको करना है रजिस्टर पे टैप, निकनेम अपना एंटर कीजिए कोई भी, कंटिन्यू पे टैप कीजिए। अपना जेंडर, बर्थडे यहाँ से आपको सेट करना है। इसके बाद आप अपनी हाइट सेंटीमीटर में यहाँ से सेट कीजिए, वेट केजी में, डिटरमाइन पे टैप कीजिए। इंपीरियल को आपको ऑफ रखना है क्योंकि हम इंडिया में इंपीरियल यूनिट यूज नहीं करते, हम यूज करते हैं मैट्रिक यूनिट। और सेल्सियस को आपको रखना है ऑन। अगर आप इसे ऑफ रखोगे तो टेम्परेचर फ़ारेनहाइट में शो करेगा। तो ये सेटिंग्स आपको सेट करनी है। फिर करना है डिटरमाइन पे टैप, आपको फिर करना है एस पे टैप, यहाँ पे शो करेगा एंगेज, आपको एंगेज पे टैप करना है। फिर से एंगेज पे टैप कीजिए। आपको सेट करना है क्लाउड पे, ताकि अगर आप कभी भी अपना फोन चेंज करते हो या ऐप को अनइंस्टॉल करते हो फिर भी आपका डेटा जो रहेगा सेव रहेगा इस ऐप में। सर्कल में कीजिए टिक और कीजिए डिटरमाइन। गो टू सेट पे टैप कीजिए, M2 where को ऑन कीजिए, अलाउ कीजिए, बैक जाइए। तो ये रहा होम पेज जहां पे आप अपना एक्टिविटी और वाइटल डेटा चेक कर पाओगे। तो जो भी आप एक्टिविटी करोगे जैसे कि आपके स्टेप्स, डिस्टेंस, किलो कैलोरी यहाँ पे शो की जाएगी। इसके अलावा आप जो भी अपने वाइटल मेजर करोगे जैसे कि heart rate, SpO2, blood pressure, तो यहाँ पे शो किया जाएगा। आपको इसे रिफ्रेश करने के लिए स्वाइप डाउन करना है डेटा को रिफ्रेश करने के लिए। और अगर आपको डेट वाइज सभी डेटा को चेक करना हुआ अपने वाइटल को, तो आपको डेटा पे टैप करना है। ये रहे आपका data week wise, month wise. अब मान लेते आपको अपना हार्ट रेट चेक करना है डेट वाइज, तो हार्ट रेट पे टैप कीजिए और यहाँ पे डेट पे टैप कीजिए। आप यहाँ पे किसी भी डेट पे टैप करके उस दिन का रिकॉर्ड चेक कर सकते हो अगर आपने रिकॉर्ड किया होगा तो। अब बात करते हैं स्मार्ट वॉच के सेटिंग्स की, तो आपको प्रोफाइल पे टैप करना है। आप प्रोफाइल नेम पे टैप करके my information पे टैप करके अपनी जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ से चेंज कर सकते हो जब चाहे तब।
आगे है फाइंड डिवाइस, तो इसके जरिए आप अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। मान लो आपने अपनी वॉच को कहीं पे रख दिया है, आपको मिल नहीं रही है, तो ऐसे में अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपकी वॉच में होंगी तीन चीजें, डिस्प्ले ऑन हो जाएगा, वॉच करेगी वाइब्रेट और आपकी वॉच में प्ले होगा टोन। स्टॉप करने के लिए वॉच के किसी भी बटन पे प्रेस करना है। इस तरीके से आप इसके जरिए अपनी वॉच को ढूंढ सकते हो। हालांकि ये फीचर तभी काम करेगा जब आपकी वॉच आपके फोन के साथ कनेक्टेड होगी। आगे है रेस टू वेक, तो अगर आप इसे ऑन करोगे, इसके बाद अगर मान लेते हैं आपकी वॉच में डिस्प्ले ऑफ है, अगर आपको डिस्प्ले को ऑन करना है तो बस आपको अपनी वॉच को ऊपर रेस करना है या टिल्ट करना है, ऐसे डिस्प्ले ऑन हो जाएगा इसका। आगे है एडिशनल सेटिंग्स, तो आपको इस पर टैप करना है। सबसे पहले है मैसेज रिमाइंडर, मतलब कि ऐप नोटिफिकेशन, तो आपको इस पर टैप करना है। इनमें से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन अपनी वॉच में देखनी है, आपको उन ऐप्स को ऑन करना है। तो जो आपके लिए जरूरी नहीं है, जिन्हें आप यूज नहीं करते, आपको उन्हें ऑफ करना है। कई सारे चाइनीज ऐप्स यहाँ पे मिल जाएंगे आपको, उन्हें ऑफ कर दीजिए। इसके अलावा आपके फोन में जितने भी ऐप्स है, अगर आपको उन्हें देखना हुआ तो जाना है सिस्टम एप्लीकेशन में और ये रहे वो सारे ऐप्स। अभी इन ऐप्स में से आपको कौन कौन से ऐप्स की नोटिफिकेशन देखनी है आपकी वॉच में, उन्हें ऑन करना है। तो मैंने इन ऐप्स को कर लिया है सिलेक्ट, फिर आपको जाना है बैक। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी कॉल आता है तो किस तरीके से शो करेगा आपकी वॉच में। तो कॉल आ चुका है, कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा। जो वॉच है वाइब्रेट कर रही है और इसमें रिंगटोन भी प्ले हो रही है। आप यहाँ से इसे डिक्लाइन कर सकते हो या आप इसे यहाँ से आंसर भी कर सकते हो। तो यहाँ पे है वॉल्यूम को एडजस्ट करने का ऑप्शन, तो आप यहाँ पे स्लाइड करके वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हो कॉलिंग के दौरान। इसके अलावा माइक को म्यूट करने का ऑप्शन है, तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो आपके वॉच में हो जाएगा माइक म्यूट, मतलब कि सामने वाला आपकी आवाज़ नहीं सुन पाएगा। और ये है कॉल को कट करने का ऑप्शन। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी SMS आता है तो किस तरीके से शो करेगा। SMS आ चुका है, इस तरीके से SMS preview show होगा आपकी वॉच में। तो कॉन्टैक्ट का नाम या नंबर शो करेगा। इसके अलावा हिंदी फॉन्ट सपोर्ट करते हैं लेकिन इमोजी सपोर्ट नहीं करते। अगर आपने इसे देखना मिस कर दिया तो फिर आपको करना है स्वाइप डाउन। ये रहा वो मैसेज, आपको इस पर टैप करना है उसे रीड करने के लिए। तो आप यहाँ पे SMS के 4-5 लाइन को रीड कर सकते हो इस तरीके से। तो SMS जब आता है तो डिस्प्ले इसका ऑन हो जाता है और वॉच करती है वाइब्रेट, हालांकि टोन नहीं बजती। आप यहाँ से उसे व्यू कर सकते हो और यहीं से इसे डिसमिस भी कर सकते हो। अब देखते हैं अगर आपको कोई भी व्हाट्सएप मैसेज आता है तो किस तरीके से शो करेगा। तो व्हाट्सएप मैसेज आ चुका है, इस तरीके से आपको शो करेगा। अगर आपको देखना हुआ तो व्यू पे टैप कीजिए इस तरीके से आप यहीं से उसे ओपन कर सकते हो। व्हाट्सएप में भी 4-5 लाइन शो करती है और जब व्हाट्सएप आता है तो इसमें भी डिस्प्ले ऑन होता है और वॉच करती है वाइब्रेट। सभी मैसेज को रीड करने के लिए आपको स्वाइप डाउन करना है और यहाँ पे शो होंगे सभी मैसेज। हालांकि इसमें एक इशू है कि ऐप के आइकन यहाँ पे शो नहीं करते, जैसे कि यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क शो कर रहा है, लेकिन कौन से ऐप से आई है नोटिफिकेशन उसका मार्क या आइकन शो नहीं कर रहा है। तो आप इस तरीके से टैप करके उसे ओपन कर सकते हो। अगर आपको किसी को करना हो डिलीट तो उस पर लॉन्ग टैप कीजिए और आपको मिलेगा ऑप्शन इसे डिलीट करने का या सभी को डिलीट करने का। अगर आपको इसे करना है तो इसे कीजिए, सभी को करना है तो सभी को कीजिए और फिर कीजिए ओके पे टैप। आप अपने पिछले 10 मैसेज को यहाँ पे एक साथ रीड कर सकते हो। आगे है आइडल अलर्ट, मतलब कि सेडेंटरी रिमाइंडर। तो अगर आप एक घंटे के लिए बिना किसी एक्टिविटी के ऐसे बैठे हुए हो आइडली, तो आपको आएगा एक अलर्ट कि अब आपको चलना चाहिए, उठना चाहिए। तो आपको इसे ऑन करना है, टाइमर को सेट करना है 60 मिनट, ओके कीजिए। स्टार्ट टाइम एंड टाइम आपको सेट करना है। जो टाइम आप सेट करोगे उसी टाइम के दौरान आपको ये अलर्ट आएगा हर घंटे। लंच ब्रेक को भी इनेबल कर सकते हो, मतलब कि अगर आपने इसे ऑन किया दोपहर के 12 से 2 के बीच में ये अलर्ट नहीं आएगा। आगे है रिमोट सेल्फ टाइमर, मतलब कि कैमरा कंट्रोलर। जैसे आप इस पर टैप करोगे आपके फोन में ओपन होगा कैमरा और आपकी वॉच में ओपन होगा कैमरा शटर। तो वॉच में इस शटर पे टैप करके आप अपने फोन में फोटो कैप्चर कर सकते हो। इस तरीके से आप शेक करके भी फोटो कैप्चर कर सकते हो। अगर आप अपनी वॉच में स्लीप को ट्रैक करना चाहते हो तो आपको स्लीप ट्रैकिंग पे टैप करना है, इसे ऑन करना है। जो टाइम आपने सेट किया है उसी टाइम के दौरान ये जो स्लीप ट्रैकिंग है काम करेगा। आगे है ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट। तो अगर आप चाहते हो आपकी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर हो तो आपको इसे ऑन करना है। कौन से टाइम के बीच में आप चाहते हो जो हार्ट रेट है ऑटोमेटिक मेजर हो तो आपको start time end time set करना है। इसके अलावा हर कितने टाइम के बाद हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होना चाहिए तो आप यहाँ पे जो टाइमर है उसे भी सेट कर सकते हो। मैं चाहता हूँ हर एक घंटे, मतलब कि 60 मिनट। तो जो मैंने टाइम सेट किया है उस टाइम के दौरान हर एक घंटे मेरी वॉच में हार्ट रेट ऑटोमेटिक मेजर होगा। हालांकि इससे बैटरी ज्यादा यूज हो सकती है, तो अगर आपको इसे ऑफ करना है तो ऑफ कर सकते हो। फिर आप जब चाहे तब अपनी वॉच में मैन्युअली हार्ट रेट को मेजर कर सकते हो बड़ी आसानी से। पावर सेविंग मोड का फीचर दिया गया है, तो अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपकी वॉच में नोटिफिकेशन तभी शो करेंगी जब आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ होगा। अगर आपके फोन में डिस्प्ले ऑन है तो आपकी वॉच में नोटिफिकेशन शो नहीं करेंगी। लैंग्वेज टाइम को आप अपने वॉच से भी चेंज कर सकते हो, तो हम वॉच में ही देखेंगे। रिस्ट प्रेफरेंस, मतलब कि आप कौन सी कलाई में पहनते हो वॉच को, तो आपको लेफ्ट या राइट सेट करना है। और ये जो है सिंक्रोनाइज सिस्टम टाइम, मतलब कि जो आपके फोन में टाइम शो कर रहा है सेम वही टाइम आपको अगर शो करना है आपकी वॉच में तो आपको इस पर टैप करना है। रिस्टोर फैक्ट्री का ऑप्शन दिया गया है, तो आप यहाँ से अपनी वॉच को कर सकते हो रिसेट और यहाँ से कर सकते हो अनबाइंड, मतलब कि अनपेयर। बैक जाओगे तो आगे है डायल, मतलब कि वॉच फेस को चेंज करने का ऑप्शन, तो आपको इस पर टैप करना है। डायल मॉल पे टैप कीजिए वॉच फेस को डाउनलोड करने के लिए। तो यहाँ पे आपको मिलेंगे 200 प्लस वॉच फेसेस। आपको जिस वॉच फेस को डाउनलोड करना है आपको उस वॉच फेस पे टैप करना है। मैं चाहता हूँ इस वॉच फेस को डाउनलोड करना, तो मैं इस पे टैप करूंगा और करूंगा गेट the dial पे टैप।
तो जो वॉच फेस है सेट हो चुका है, आप देख सकते हो। अगर आपको अपनी कोई भी फोटो सेट करनी है तो आपको जाना है बैक और यहाँ पे होगा ऑप्शन DIY dial, आपको इस पर टैप करना है। सिलेक्ट इमेज पे टैप कीजिए। आपको जिस फोटो को सेट करना है आपको उसे ओपन करना है और उस पर टैप करना है। जैसे कि मान लेते हैं मुझे सेट करनी है ये फोटो, तो मैं टिक पे टैप करूंगा यहाँ पे और फिर करूंगा कंप्लीटेड। आप इसे जूम इन जूम आउट कर सकते हो इस तरीके से और फिर आपको करना है टिक पे टैप। टाइम को आप जहां पे चाहे वहां पे प्लेस कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि टाइम को मुझे यहाँ पे शो करना है तो ड्रैग करके इसे यहाँ पे प्लेस कीजिए इस तरीके से। इसके अलावा आपको जो कलर है चेंज करना है, टाइम का कलर, तो यहाँ पे ऑप्शन है कलर को चेंज करने के लिए। आप इस तरीके से टाइम को भी जो कलर है उससे चेंज कर सकते हो। फिर आपको टिक पे टैप करना है और टाइम के ऊपर और टाइम के नीचे आपको क्या शो करना है, तो यहाँ पे है अबव टाइम, बिलो टाइम। मैं चाहता हूँ टाइम के ऊपर डेट शो करे और टाइम के नीचे स्टेप शो करे। इस तरीके से आप कोई भी दो चीजों को शो कर सकते हो। यहाँ पे जो फॉन्ट का कलर है आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। फिर आपको करना है अप्लाई पे टैप। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी फोटो को सेट कर सकते हो वॉच फेस पे। आप अपनी वॉच में एक साथ 9 वॉच फेस को सेट कर सकते हो। हालांकि जो 7 वॉच फेस है वो फिक्स होते हैं, उन्हें आप चेंज नहीं कर सकते। 7वां 8वां होते हैं जो चेंज होते हैं हमेशा। आगे फोन बुक, मतलब कि आपके जो कॉन्टैक्ट्स है आप ऐड कर सकते हो अपनी वॉच में, मैक्सिमम 50 कॉन्टैक्ट्स। तो आपको इस पर टैप करना है, ऐड टू डिटरमाइन पे टैप कीजिए, सिलेक्ट पे टैप कीजिए। आपके सारे कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे शो करेंगे। आपको जिस किसी कॉन्टैक्ट को ऐड करना है आप यहाँ पे बॉक्स में टिक करके उन्हें ऐड कर सकते हो। तो मैंने उन कॉन्टैक्ट्स को कर लिया सिलेक्ट। फिर आपको करना है डिटरमाइन पे टैप और आपको जिस कॉन्टैक्ट को एज अ SOS set करना है, मतलब कि इमरजेंसी कॉल के लिए आपको SOS पे टैप करना है। जैसे कि मान लेते हैं मुझे यूज करना है इस नंबर को SOS के लिए, तो मैं इस पे टैप करूंगा तो रेड में हो जाएगा, मतलब कि आप अब जब भी SOS call करोगे तो इस नंबर पे हो जाएगा कॉल। फिर आपको बैक जाना है। आगे है बैकग्राउंड रनिंग परमिशन सेटिंग्स। तो इसके लिए आपको करनी है दो चीजें, ताकि आपकी वॉच आपके फोन के साथ बार बार डिस्कनेक्ट ना हो और आपका जो ऐप है बैकग्राउंड में ठीक से वर्क करे। तो इसे ओपन करना है आपको रिसेंट ऐप में। ऐप आइकन पे टैप कीजिए, लॉक this app, आपको इस पर टैप करना है। आपके फोन में लॉक का आइकन या फिर कीप ओपन ऐसा लिखा होगा, आपको उस पर टैप करना है, लॉक का आइकन हो जाएगा। इसके बाद आपको ऐप इन्फो में जाना है, बैटरी पे टैप करना है और सबसे पहले ऑप्शन पे करना है सिलेक्ट। ये है अनरेस्ट्रिक्टेड और ये है वर्कआउट। तो अगर आपको आउटडोर वर्कआउट करना हुआ तो आप अपने फोन का GPS use करके आउटडोर वर्कआउट कर सकते हो लाइव रूट के साथ। तो आपको अपने फोन को साथ में लेकर वर्कआउट करना पड़ेगा। तो आपको स्टार्ट करने के लिए कोई भी आप स्टार्ट कर सकते हो वर्कआउट। फिर करना है गो पे टैप। आपको स्क्रीन गार्ड कैसे अप्लाई करना है अपनी वॉच पे, तो ये भी हम देख लेते हैं। तो ये है क्लीनिंग पेपर, एक है वेट और एक है ड्राई। आपको सबसे पहले वेट को ओपन करना है। आपको अपनी वॉच के स्क्रीन को क्लीन करना है ठीक से इस तरीके से।
फिर आपको ड्राई वाला ओपन करना है, ड्राई से ठीक से क्लीन करना है। फिर से सबसे पहले जो 1 नंबर वाला स्टिकर है उसे पील करना है इस तरीके से, ऊपर वाला प्लास्टिक रिमूव हो जाएगा। फिर आपको 2 नंबर के इस पील को भी रिमूव करना है और इसे आपको, ये है हमारा स्क्रीन गार्ड, इसे आपको रखना है ठीक से। बबल अगर आते हैं तो आपको साइड से प्रेस करके इन्हें रिमूव करना है इस तरीके से। तो हमने स्क्रीन गार्ड को भी अप्लाई कर दिया है अपनी वॉच में। अब देखते हैं आपको किस तरीके से अपने वॉच की गारंटी को एक्टिवेट करना है। तो उसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। एड्रेस बार में जो लेंस का आइकन है उस पर टैप करना है। कैमरा पर टैप कीजिए, इस कोड को स्कैन करना है। फिर सर्च पे टैप कीजिए, ओपन होगा एक फॉर्म। तो आपको स्टार्ट पे टैप करना है, अपना नेम एंटर करना है, ओके कीजिए, अपना फ़ोन नंबर ओके कीजिए, अपना ईमेल एड्रेस ओके कीजिए और ये कौन सा है प्रोडक्ट आपको सिलेक्ट करना है स्मार्ट वॉच, और ये कौन सा मॉडल है तो यहाँ पे होगा कॉस्मोस एंगेज। हालांकि अभी फिलहाल ये नहीं है, इसका नंबर है PFB37, अभी तक इसे ऐड नहीं किया गया है, तो आपको चेक करते रहना है। अगर होगा तो उस पर टैप करना है। अभी फिलहाल मैं फर्स्ट पे टैप करता हूँ। आपको टैप करना है कॉस्मोस एंगेज पे। आपने इसे कहाँ से परचेस किया है तो मैंने किया है फ्लिपकार्ट से। आपने कौन सी तारीख को परचेस किया है तो जो डेट है आपको सेट करनी है, ओके कीजिए। फिर आपको लास्ट में अपने बिल को या जो इनवॉइस है उसे अटैच करना है। यहाँ पे टैप करके जो भी फाइल है उसे कीजिए सिलेक्ट। उसके बाद आपको लास्ट में करना है सबमिट पे टैप, तो आपके वॉच की वारंटी एक्टिवेट हो जाएगी। अब वॉच की वारंटी आपने एक्टिवेट तो कर ली है, लेकिन अगर कोई भी इश्यू आप फेस करते हो तो वारंटी को क्लेम करने के लिए आपको क्या करना है, यूजर मैनुअल में कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है यहाँ पे फॉर अवेलिंग गारंटी, तो आप पेबल को इस नंबर पे या इस ईमेल एड्रेस पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो गारंटी को अवेल करने के लिए। तो हमने इस ऐप के जरिए वॉच के सेटअप को कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखेंगे आपको वॉच को किस तरीके से यूज करना है। तो इस वॉच में आपको मिलती है 3 बटन्स। एक है एक्टिव क्राउन बटन जिसे आप प्रेस भी कर सकते हो और इसे घुमा भी सकते हो, एक है साइड की बटन और एक है फंक्शन बटन। मान लो आपका डिस्प्ले ऑफ है तो अगर आपको इसे ऑन करना है तो आपको क्राउन बटन पे प्रेस करना है या फिर आप इसे घुमाकर भी डिस्प्ले को ऑन कर सकते हो। होम पेज पे होते हुए अगर आप क्राउन बटन पे प्रेस करोगे तो आप एक्सेस कर पाओगे मेन मेनू को। ये रहा मेन मेनू। तो मेन मेनू को एक्सेस करने के लिए आपको इस पे प्रेस करना है और अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो वहां से अगर आपको बैक जाना हुआ स्टेप बाय स्टेप तो आपको इस पे प्रेस करना है स्टेप बाय स्टेप बैक जाने के लिए। स्टेप बाय स्टेप बैक जाने का और एक तरीका है, तो आपको ऐसे स्वाइप करना है राइट में बैक जाने के लिए।
और अगर आप इसे करोगे रोटेट तो जो वॉच फेस है आप उन्हें चेंज कर पाओगे बड़ी आसानी से, आप देख सकते हो। अगर आप किसी भी वर्टिकल मेनू में एंटर करते हो और अगर आपको अब यहाँ पे ऊपर नीचे जाना हुआ, स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन करना हुआ, तो आप इस तरीके से घुमाकर इसे ऊपर नीचे कर सकते हो पेज को। और अगर आपने अपने मेन मेनू को इस तरीके से सेट किया है तो आप इसकी साइज एनलार्ज या स्मॉलर कर सकते हो इस तरीके से रोटेट करके, ये स्मॉलर और ये एनलार्ज। नीचे वाले साइड बटन के हैं तीन फंक्शंस, तो अगर आप होम पेज पे हो ऐसे में अगर आपने इस पे प्रेस किया तो आप डिस्प्ले को ऑन ऑफ कर सकते हो इस तरीके से। अगर आप किसी भी मेनू में एंटर करते हो, वहां से अगर आपको डायरेक्ट जाना हुआ होम पेज पे तो आपको बस इस पे प्रेस करना है होम पेज पे जाने के लिए। और अगर आप इस पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको मिलेगा मेनू पावर ऑफ करने का और SOS call करने का। तो आप अगर स्लाइड करोगे ऐसे तो आपकी वॉच हो जाएगी स्विच ऑफ। कॉलिंग का फीचर अभी तक हमने ऑन नहीं किया है, तो कॉलिंग के फीचर को ऑन करने के लिए आपको जाना है अपने फोन के ब्लूटूथ सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और यहाँ पे स्कैन होगा, आपको वेट करना है। नीचे आपको शो करेगा एंगेज, ये रहा एंगेज ऑडियो, फिर आपको टैप करना है। आपकी वॉच का डिस्प्ले ऑन होना चाहिए जब आप पेयरिंग करते हो तब। पेयर पे टैप कीजिए। अब हमने कॉलिंग के फीचर को ऑन कर लिया है अपनी वॉच में। तो SOS call करने के लिए आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करना है बटन पे और फिर ऐसे करना है स्लाइड और फिर से आपको स्लाइड करना है। तो 1 to 1 जो हमने नंबर सेट किया है उसे कॉल हो जाएगा इस तरीके से।
એરટેલમાં આપનું સ્વાગત છે. Airtel 5G plus.
और ये जो फंक्शन बटन है इसके है दो फंक्शन, एक तो सिंगल प्रेस और एक लॉन्ग प्रेस। तो सिंगल प्रेस पहले करोगे आप तो जो सेटिंग्स होगी ओपन होगी बटन के लिए। सिंगल प्रेस करने पे क्या ओपन होना चाहिए, मैं चाहता हूँ सिंगल प्रेस करने पे वेदर ओपन हो, और लॉन्ग प्रेस करने पे अगर आप चाहते हो सायरन बजे तो आपको इसे ऑन करना है। सायरन के लिए जो टोन है आप उसे भी चेंज कर सकते हो इस तरीके से। ओके कीजिए। अब आप देखोगे तो अगर मैं इस पर सिंगल प्रेस करूंगा तो वेदर शो करेगा और अगर मैं इस पर लॉन्ग प्रेस करूंगा तो सायरन बजेगा। स्टॉप करने के लिए स्टॉप करिए, बैक जाइए। होम पेज पे अगर आप स्वाइप डाउन करोगे तो आप अपने जो मैसेज है यहाँ पे रीड कर सकते हो, और होम पेज पे अगर आप स्वाइप अप करोगे तो आपको मिलेगा कंट्रोल सेंटर। यहाँ पे आपको मिलेंगे 8 टॉगल्स, हालांकि आप यहाँ पे ऐड भी कर सकते हो, मैक्सिमम 18 टॉगल्स को आप ऐड कर सकते हो। आपको एडिट पे टैप करना है, सभी को ऐड कीजिए प्लस के साइन पे टैप करके। तो हम करेंगे सभी को ऐड प्लस के साइन पे टैप करके इस तरीके से। हालांकि जो आपके लिए काम के नहीं है आप उन्हें यहाँ से रिमूव कर सकते हो माइनस के साइन पे टैप करके। हालांकि मैं सभी रखूंगा, टिक पे टैप कीजिए। सबसे पहले है कॉलिंग के फीचर को ऑन ऑफ करने का टॉगल। तो अगर आप इस पर टैप करोगे तो कॉलिंग का फीचर ऑफ हो जाएगा। अब आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव नहीं कर पाओगे। अगर आप चाहते हो आप अपनी वॉच में कॉल को रिसीव कर सको तो आपको बी को ऑन करना है।
यह भी अगर ब्लू में शो करेगा मतलब कि आपकी वॉच में अब आप कॉल को रिसीव कर सकोगे। और ये है मेनू स्टाइल, यहाँ पे आपको मिलेंगे 6 टाइप के मेनू स्टाइल। तो मान लेते हैं आपने सेट किया है वर्टिकल में इस तरीके से, तो आपके मेन मेनू इस तरीके से शो करेंगे। ये है वर्टिकल मेनू। अगर आप सेट करोगे इसे इस तरीके से तो आपके जो मेनू है विजेट के रूप में शो करेंगे इस तरीके से विजेट स्टाइल में। और ये है 2x2 horizontal, इस तरीके से शो करेंगे। और ये है हनीकॉम्ब व्यू, इस तरीके से आप इसे शो कर सकते हो और इसे ओपन भी कर सकते हो इस तरीके से। और ये है 3x3, इस तरीके से शो करेंगे 3x3। Swipe करके आप इन्हें चेंज कर सकते हो। इसकी ब्राइटनेस काफी अच्छी है। इसके अलावा जो इसका यूआई है काफी स्मूथ है। और ये है पासवर्ड को सेट करने का ऑप्शन। तो सबसे पहले आपको इस पर टैप करके पासवर्ड को ऑन करना है, सेट करना है। तो पासवर्ड सेट हो चुका है। तो जब भी आप अपनी वॉच को लॉक करोगे तो इसे ऑन करने के लिए आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, तभी आप अपनी वॉच को यूज कर पाओगे इस तरीके से। और ये है रिंग प्रोफाइल, जिसे आप 4 मोड पे रख सकते हो। पहला है रिंग प्लस वाइब्रेशन, इसके बाद है म्यूट, रिंग भी नहीं वाइब्रेशन भी नहीं, इसके बाद है केवल साउंड और इसके बाद है केवल वाइब्रेशन। आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। मैंने रखा हुआ है रिंग प्लस वाइब्रेशन, मतलब कि अगर जब भी कॉल आएगा तो रिंग भी बजेगी और वाइब्रेशन भी होगा। फिर यहाँ से आप हार्ट रेट को क्विकली एक्सेस कर सकते हो मेजर करने के लिए। यहाँ पे आपका मैक्सिमम मिनिमम शो करेगा। इसके बाद है एक्टिविटी का टोगल। तो आज आपने कौन कौन सी एक्टिविटी की है या आपके steps, kilo calorie, energy, distance यहाँ पे शो करेगा ग्राफ वाइज। और ये है वेदर का टोगल, टैप करके आप वेदर को चेक कर सकते हो, आज का मिनिमम मैक्सिमम और अभी फिलहाल कितना है यहाँ पे शो करता है इस तरीके से। कैल्सी को भी आप यहाँ से क्विकली एक्सेस कर सकते हो इस तरीके से। तो यहाँ पे एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन कर सकते हो बड़ी आसानी से। और ये है स्टॉप वॉच, तो आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो स्टॉप वॉच को क्विकली। आगे है अलार्म को सेट करने का ऑप्शन, तो आपको टैप करना है। आप एक साथ यहाँ पे 5 अलार्म को ऐड कर सकते हो। आपको प्लस के साइन पे टैप करना है, टाइम सेट करना है, इस तरीके से our minute set कीजिए, टिक पे टैप कीजिए। रिपीट में मतलब कि कौन कौन से दिन के लिए आपको अलार्म को सेट करना है, तो आप डे को टिक कीजिए। इसके बाद आपको करना है ओके पे टैप, बैक जाइए। अलार्म का जो टोन है आप उसे सेट कर सकते हो, रिंग 1 या रिंग 2। इसके बाद अलर्ट टाइप, अलार्म जब आएगा तब आपको कैसा अलर्ट चाहिए, रिंग ओनली, वाइब्रेशन ओनली या फिर रिंग और वाइब्रेशन। तो मैं चाहता हूँ रिंग और वाइब्रेशन दोनों आए। तो आप इस तरीके से 5 अलार्म को ऐड कर सकते हो। यहीं से आप उसे ऑन ऑफ भी कर सकते हो और उस पर टैप करके आप उसे चेंज भी कर सकते हो। अगर आपको अलार्म को डिलीट करना हुआ तो लॉन्ग टैप कीजिए और कीजिए ओके डिलीट करने के लिए। आगे है टच लॉक, मतलब कि अगर आप इसे ऑन करोगे तो आपके बटन काम नहीं करेंगे और आपका टच भी काम नहीं करेगा। तो अगर मैं इस पर टैप करूंगा तो आप देखोगे अब बटन और टच काम नहीं करेगा। तो कोई भी टच काम नहीं कर रहा है और कोई भी बटन काम नहीं कर रही है, आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो ये बटन फिर से काम करे तो आपको इस क्राउन बटन को क्विकली घुमाना इस तरीके से और आपका टच अब अनलॉक हो जाएगा, फिर से आपके बटन भी काम करेंगे।
फिर साइड बार को एक्टिव करने का ऑप्शन, तो अब ये टॉगल ऑन है, मतलब कि अगर आप होम पेज पे स्वाइप राइट करोगे एज में से तो यहाँ पे शो होगा साइड बार, जहाँ पे वेदर, डेट और जो चार ऐप्स होंगे शो करेंगे जो आप नॉर्मल यूज करते हो। जैसे आप यूज करोगे उस तरीके से ये चार ऐप्स चेंज होते रहेंगे। तो आपको अगर इस साइड बार को एक्टिव करना है तो इस टॉगल को ऑन रखिए, अगर आपको साइड बार को यूज नहीं करना है तो इसे ऑफ रखिए। अब साइड बार काम नहीं करेगा, आप देख सकते हो। और ये है बेड साइड लैंप मोड, तो अगर आप इसे ऑन करोगे और ऐसे में अगर आपने इसे चार्ज किया तो चार्जिंग करते हुए आपकी वॉच में हमेशा शो करेगा टाइम। तो आप as a bed side clock इसे यूज कर सकते हो। आपकी वॉच का डिस्प्ले कभी भी ऑफ नहीं होगा। जितना टाइम आप सेट करोगे उतने टाइम के लिए टाइम हमेशा शो होता रहेगा चार्जिंग के दौरान। फिर ये है म्यूजिक प्लेयर, तो आप यहाँ से म्यूजिक को प्ले कर सकते हो। प्ले पे टैप कीजिए। अगर प्ले नहीं हुआ म्यूजिक तो आपको अपने फोन में म्यूजिक प्लेयर को ओपन करना है, म्यूजिक को प्ले करना है, पॉज करना है, इसके बाद फिर से यहाँ पे प्ले करना है। वॉल्यूम को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो प्लस माइनस के साइन पे टैप करके। प्रीवियस, नेक्स्ट। म्यूजिक जो है आपकी वॉच में ही प्ले होगा। म्यूजिक प्लेयर में एक इशू यह है कि जो म्यूजिक होगा हमेशा वॉच में ही प्ले होगा। तो जो प्ले हो रहा है अभी वॉच में प्ले हो रहा है, लेकिन आप चाहते हो कि जो म्यूजिक है आपके फोन में प्ले हो, तो ऐसा नहीं होगा। मतलब कि अगर आप कोई भी मीडिया प्ले करोगे, मतलब कोई भी म्यूजिक, वीडियो या यूट्यूब, तो उसका साउंड आपको वॉच में ही सुनाया जाएगा। तो अगर आप चाहते हो ऐसा ना हो तो आपको क्या करना है, बी को ऑफ करना है, तो जो भी साउंड होगा आपके फोन में प्ले होगा। कॉल भी नहीं आएंगे, हालांकि कॉल भी आपको फोन में ही आएंगे। और ये है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, तो आपको इस पर टैप करना है। अगर मैं इसे करूंगा लॉक तो आप देखोगे ये है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। दो स्टाइल में आपको शो करेंगे, एनालॉग और डिजिटल। तो जो वॉच फेस आपने सेट किया है, जैसे कि ये है डिजिटल, तो अगर मैं इसे लॉक करूंगा तो शो होगा डिजिटल। अगर मैं एनालॉग सेट करूंगा, जैसे कि ये है एनालॉग, तो इसमें मुझे शो करेगा एनालॉग वॉच फेस एओडी पे। हालांकि इससे बैटरी ज़्यादा यूज होती है, आपको ये चीज़ याद रखनी है। हालांकि आप जो टाइम है उससे सेट कर सकते हो कितने टाइम के लिए आपको इसे ऑन रखना है, इस तरीके से। और आगे है टॉर्च, तो आप यहाँ से वन टैप में टॉर्च को ओपन या क्लोज कर सकते हो इस तरीके से। और ये है ब्राइटनेस को एडजस्ट करने का टोगल, तो लेवल 1, 2, 3, 4, 5। और लास्ट में है सेटिंग्स का ऑप्शन, तो ब्लूटूथ को आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। रेस्ट वेक का फीचर आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। साइड बार को आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। वाइब्रेशन को आप यहाँ से भी ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके अलावा है बटन सेटिंग्स, जो हम पहले ही देख चुके हैं, ये वाले बटन की सेटिंग्स को। ब्राइटनेस आप यहाँ से भी एडजस्ट कर सकते हो। और ये है टाइम सेटिंग, जो काफी जरूरी है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे टाइम और डेट को सेट कर सकते हो। मान लेते हैं मुझे डेट यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी सेट करनी है, टाइम मुझे अपने यहाँ से कोई भी सेट करना है, और जो टाइम फॉर्मेट है 12 आवर या फिर 24 आवर आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। मतलब कि काफ़ी कम वॉच होती है जिसमें ऐसा टाइम का ऑप्शन मिल जाता है और आपको इस वॉच में मिलता है टाइम को सेट करने का ऑप्शन। तो जो डेट और टाइम आप सेट करोगे वही डेट और टाइम आपको आपकी वॉच में शो की जाएगी। कनेक्ट फोन जो हम पहले ही कर चुके हैं। बेड साइड लैंप मोड जो हम देख चुके हैं, बेड साइड लैंप मोड, हालांकि आप जो टाइम है उसे यहाँ से सेट कर सकते हो कितने टाइम के लिए आपको रखना है बेड साइड लैंप मोड को ऑन। आप इसे ऑलवेज ऑन भी रख सकते हो, हमेशा के लिए ऑन, मतलब कि जब तक आपकी वॉच चार्जिंग पर रहेगी तब तक आपकी वॉच में bed side lamp mode on रहेगा। साइड बार स्टाइल आप यहाँ से भी जो मेनू स्टाइल है उसे चेंज कर सकते हो, जो पहले ही हम देख चुके हैं। पासवर्ड आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। ऑलवेज ऑन मोड को आप यहाँ से भी ऑन कर सकते हो, ऑन ऑफ करिए यहाँ से। इसके अलावा कितने टाइम के लिए आपको ऑलवेज ऑन को ऑन रखना है तो टाइम जो है आप उसे भी सेट कर सकते हो। अलग अलग टाइमर आपको मिल जाएंगे। आपको अगर रखना है हमेशा के लिए तो करिए ऑलवेज ऑन, लेकिन उससे बैटरी ज़्यादा यूज होगी, आपको ये चीज़ याद रखनी है। और ये है SOS call, तो आप यहाँ से स्लाइड करके SOS call को कर सकते हो इस तरीके से। आप होम पेज पे स्वाइप करके भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हो बड़ी आसानी से। बात करते हैं मेन मेनू की, तो आपको इस पे प्रेस करना है। ये रहा मेन मेनू। सबसे पहले है डायल, तो आप यहाँ पे किसी भी नंबर को डायल करके कॉल कर सकते हो बड़ी आसानी से।
એરટેલમાં આપનું સ્વાગત છે। Airtel 5G plus.
बाद में है कॉन्टैक्ट्स, जो भी आपने कॉन्टैक्ट्स को ऐड किया है M2 where app में यहाँ पे शो करेंगे। अगर आपके कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे शो नहीं हो रहे हैं तो आपको M2 where app को ओपन करना है और फोन बुक में जाना है। ऊपर में लिखा होगा ऐड टू डिटरमाइन, आपको इस पर टैप करना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट्स फिर से सिंक हो जाएंगे और यहाँ पे शो करेंगे। तो आपको जिस किसी कॉन्टैक्ट को कॉल करना है आपको उस पर टैप करना है कॉल करने के लिए। जैसे मैं चाहता हूँ इस कॉन्टैक्ट को कॉल करना, तो टैप करूंगा, ओके करूंगा।
Thank you for calling.
और बाद में है कॉल लॉग्स, मतलब कि आपके रिसेंट कॉल, जो आपकी कॉल हिस्ट्री है यहाँ पे शो की जाएगी। आपके पिछले 10 कॉल्स यहाँ पे शो किए जाएंगे। आपको अगर इनमें से किसी को कॉल करना हुआ तो बस आपको उस पर टैप करना है फिर से कॉल करने के लिए। हालांकि आप इस कॉल हिस्ट्री को डिलीट नहीं कर सकते। नए कॉल्स जो होंगे ऊपर में शो किए जाएंगे और पुराने कॉल्स यहाँ से नीचे से रिमूव होते जाएंगे। आगे है मैसेज, आप यहाँ से भी रीड कर सकते हो। बाद में है स्पोर्ट्स, तो आपको यहाँ पे मिलेंगे अलग अलग वर्कआउट मोड। अगर मान लेते हैं मुझे स्टार्ट करना है वॉकिंग के लिए, तो मैं करूंगा वॉक पे टैप, गो पे टैप कीजिए। तो यहाँ पे शो होगा आपका distance, timer, kilo calorie energy और आपका हार्ट रेट। आप पॉज रिज्यूम यहाँ से कर सकते हो और यहाँ से इसे एंड कर सकते हो। ये रहा आपका वर्कआउट डेटा और लास्ट में भी आपको शो करेगा आपका वर्कआउट डेटा। तो स्पोर्ट्स में जाना है आपको, लास्ट में आपको मिलेगा रिकॉर्ड का ये ऑप्शन। जो भी आप वर्कआउट करोगे उसका डेटा यहाँ पे शो किया जाएगा इस तरीके से।
और ये है स्टेप्स, मतलब कि आज की activity, steps, distance, kilo calorie energy. फिर ये है स्लीप डेटा। तो अगर आपने अपने ऐप में स्लीप ट्रैकिंग को ऑन रखा हुआ है तो जब भी आप सोते हुए अपनी वॉच को पहनोगे तो आपका स्लीप डेटा यहाँ पे शो करेगा, आप कितना टाइम सोए, awake time, light sleep, deep sleep यहाँ पे शो की जाती है। और ये है सेडेंटरी रिमाइंडर, तो अगर आपने ऑन किया है तो उसकी इन्फो यहाँ पे शो की जाएगी, हालांकि आप यहाँ से उसे चेंज नहीं कर सकते। इसके बाद है हार्ट रेट, आप यहाँ से मेजर कर सकते हो। इसके बाद है बीपी को भी आप यहाँ से मेजर कर सकते हो, आपकी SBP DBP यहाँ पे शो होंगी। SP2 भी आप यहाँ से मेजर कर सकते हो, मैक्सिमम मिनिमम यहाँ पे शो करेगा आज का डेटा। आगे है बीटी कैमरा, तो ओपन होगा यहाँ पे शटर बटन, टैप करोगे तो फोटो कैप्चर नहीं होगी। उसके लिए आपको M2 where app को ओपन करना पड़ेगा। फिर जब आप टैप करोगे तब ओपन होगा कैमरा आपके फोन में, और फिर आप टैप करके या शेक करके फोटो कैप्चर कर सकते हो अपने फोन में। बीटी म्यूजिक जो हम पहले ही देख चुके हैं। फाइंड फोन का फीचर है, मतलब कि अगर आपको अपने फोन को ढूंढना हुआ, मान लेते हैं आपने अपने फोन को कहीं पे रख दिया है, कहीं पे मिसप्लेस हो गया है, आपको मिल नहीं रहा है, तो आपको इस पे टैप करना है। जैसे आप इस पे टैप करोगे आपके फोन में रिंग बजेगी। अगर आपका फोन साइलेंट पे भी होता है फिर भी आपके फोन में रिंग बजेगी। स्टार्ट पे टैप कीजिए। हालांकि रिंग इतनी लाउड नहीं है, काफी धीमा साउंड है रिंग का, तो इसे स्टॉप करने के लिए कैंसिल पे टैप कीजिए। वाटर रिमाइंडर आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हो, पानी पीने का रिमाइंडर। तो आपको टाइम सेट करना है। मान लेते हैं मैंने टाइम सेट किया है 60 मिनट, मतलब कि हर एक घंटे मुझे पानी पीने का रिमाइंडर आएगा। तो आप अपने हिसाब से कोई भी टाइमर सेट कर सकते हो। और यहाँ पे अब हो गया है वाटर रिमाइंडर ऑन। अगर आपको नहीं चाहिए तो टाइमर को जीरो कीजिए, जो वाटर रिमाइंडर होगा अपने आप ऑफ हो जाएगा। कैलेंडर का भी फीचर दिया गया है, तो आप जो डेट है आज की देख सकते हो। इसके अलावा टैप करोगे तो ये है मंथ वाइज व्यू, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, इस तरीके से चेंज कर सकते हो मंथ व्यू को। ये है वॉइस असिस्टेंट, तो आपके फोन में आप गूगल असिस्टेंट या फिर सीरी का यूज कर सकते हो। आपको इस पर टैप करना है, फिर से टैप कीजिए। How is the weather today.
It'll be sunny, with a high of 29 and a low of 16.
इसमें अच्छी बात यह है कि अगर आपका फोन लॉक भी होता है फिर भी ये फीचर काम करेगा। Tell me some breaking news.
Here's the latest news from NDTV at 6:17 p.m. today. Cricketer Rishabh Pant escapes horrific car crash. Police say Pant dozed off while driving. Rishabh Pant's Mercedes crashed.
Zen mode है, मतलब कि ब्रीदिंग वर्कआउट, तो आपको इस पे टैप करना है, स्टार्ट करना है। जैसे सर्कल छोटा होता है बड़ा होता है उस तरीके से आपको सांस लेनी है छोड़नी है। स्टॉप करने के लिए बैक जाइए। फिर यहाँ पे आपको मिलेंगे 3 गेम्स, 2048, कार रेस और गैलेक्सी बार। तो आपको बस टैप करना है उन्हें प्ले करने के लिए इस तरीके से।
वुमेन्स हेल्थ मतलब कि मेंस्ट्रुअल ट्रैकर, तो अगर आप एक फीमेल हो तो आपको इसे यूज करना है। तो लास्ट टाइम आपको कब आया था पीरियड, आपको जो डेट है यहाँ पे सेट करनी है। इसके अलावा मेंस्ट्रुअल डेज आपका कितना दिन का होता है, 28, 29 का होता है नॉर्मली। मेंस्ट्रुअल पीरियड डे कितने दिन के लिए आपको पीरियड रहता है या पीरियड पेन रहता है, तो यहाँ पे सेट कीजिए वो दिन। इसके बाद आप इस तरीके से देख पाओगे अपने मेंस्ट्रुअल ट्रैकर को। और सेटिंग्स में जाकर आपको इसे ऑन करना है, इसे ऑन कीजिए और जो टाइम है आप सेट कर सकते हो, मतलब कि जो टाइम आप सेट करोगे उस टाइम पे आपको अब आएगा नेक्स्ट रिमाइंडर। दोस्तों तो ये था full setup guide Pebble Cosmos Engage smart watch का। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।